ओम शांति। आज आपका चवालीसवा <clears throat> वरदान और आज के वरदान में परमात्मा हमें कहते हैं कि हमारा जो आध्यात्मिक जो ये पाथ है, ये जो रास्ता है, इसमें हमें बहुत सारी अड़चनें आती हैं और इन अड़चनों में हम कैसे आगे बढ़ते रहें, पीछे ना हटें। अगर आपको याद होगा पिछले एक वरदान में जो कि योद्धा होते हैं वो ना कभी हार मानते हैं, ना कभी पीछे हटते हैं। तो इसी तरीके से इस वरदान में परमात्मा हमें बता रहे हैं कि हम कैसे उस चीज़ को पार करें, उन विघ्नों को कैसे पार करें। तो आध्यात्म के मार्ग में हम काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इन चीज़ों से ईर्ष्या, नफरत, द्वेष और के साथ में तुलना करना, है ना, आलस्य, अलबेलापन, इन सब चीज़ों से हम अंदर ही अंदर जूझते हैं। जब तक हम आध्यात्म में नहीं आते तब तक ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत नॉर्मल होती हैं। आलस्य ठीक है, हो गया, क्या हो गया, अहंकार आ गया तो कोई बड़ी बात नहीं है, होना चाहिए, अपने अंदर प्राइड होनी चाहिए, अहंकार होना चाहिए। ईर्ष्या आई तो कोई बड़ी बात नहीं है, ईर्ष्या आएगी तो हम आगे बढ़ेंगे, ईर्ष्या के बिना आगे नहीं बढ़ सकते। हमने बहुत सारे कारण दिए हैं, बहुत सारे हमने उनके रीजंस बनाए हुए हैं कि वो सारी कमियाँ कमजोरियाँ हमारे अंदर क्यों होनी चाहिए। लेकिन जैसे हम आध्यात्म में आते हैं तो हमारा जो सोचने का तरीका और बोलने का तरीका और समझने का तरीका सब बदल जाता है। तो परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में, देखें, कारण को निवारण में परिवर्तन कर, कोई भी कारण आता है उसको निवारण मतलब उसका सॉल्यूशन में परिवर्तन कर सदा आगे बढ़ने वाले समर्थी स्वरूप भव। समर्थी मतलब केपेबल, जिसके अंदर कैपेसिटी हो, जो कि समर्थ हो, जिसके अंदर शक्ति हो आगे बढ़ने की, तो उस प्रकार का हमें बनना है। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, ज्ञान मार्ग में, ये जो ज्ञान का मार्ग है, पहले तो अज्ञानता थी, अहंकार क्रोध होना ज़रूरी है, नहीं तो हम काम कैसे करवाएंगे, हम यही सोचते थे, है ना। लेकिन आध्यात्म में आने के बाद में ये सारी चीज़ों को हम हटा करके स्व के ऊपर फोकस, हमें शांति चाहिए तो इन सारी चीज़ों को हटाना है ही अपने जीवन से। तो उसको कहते हैं ज्ञान मार्ग। आत्मा का ज्ञान, परमात्मा का ज्ञान, मैं कौन, मेरा कौन, ये सारी चीज़ें मैं कब आई इस धरती पर, ये सारा ज्ञान होने के बाद में, पूर्व जन्मों का ज्ञान होने के बाद में हमें सब क्लैरिटी आ जाती है, सच्चाई और सफाई आती है हमारे अंदर। तो बाबा कहते हैं ज्ञान मार्ग में जितना आगे बढ़ेंगे उतना माया भिन्न भिन्न रूप से परीक्षा लेने आएगी। माया मतलब क्या है? माया कोई बाहर से नहीं आती, माया हमारे अंदर ही कमजोरियां हैं। किसी ने कुछ अच्छा ना बोला तो हमें अहंकार आ गया, ना, किसी ने कुछ कड़वा बोला तो हमें क्रोध आ गया, किसी ने मेरी बात नहीं मानी तो अहंकार क्रोध में आ गए, किसी ने मेरे से अच्छा कर लिया तो ईर्ष्या में आ गए। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी हैं माया। माया मतलब हमारे अंदर की कमजोरियाँ। तो अहंकार में ना आना, क्रोध में ना आना। तो बाबा कहते हैं जैसे कि ज्ञान में सिखाया गया कि अगर इच्छाएं ज़्यादा रखी जाएं तो क्रोध आएगा, अपने साथ भी क्रोध आएगा, चिड़चिड़ापन होगा, औरों के ऊपर भी क्रोध आएगा। तो जितना है उतने में संतुष्ट, जितना भाग्य में लिखा है उतना अच्छा। लेकिन सबसे ऊंचा भाग्य तो क्या है, परमात्मा में कह रहे हैं कि मैं कलयुग को सतयुग में परिवर्तन करने आया हूँ, वहाँ फोकस करो, ये दुनिया थोड़े समय के लिए रहेगी, बस ज़्यादा समय नहीं चलने वाली है। तो वहाँ अगर फोकस करो तो इच्छाएं भी कम होंगी, तो ईर्ष्या भी कम होगी, क्रोध भी कम आएगा और हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो बाबा कहते हैं वैसे ही भिन्न भिन्न रूप से परीक्षा लेने आएगी माया, अंदर ही अंदर हमारी कमजोरियां निकलेंगी, बाहर आएंगी, क्योंकि ये परीक्षा ही आगे बढ़ाने का साधन है। तो जब हम गिरते हैं तभी तो पता चलता है कि मेरे अंदर क्या चीज़ें हैं, क्या कमजोरियां हैं, क्या कमियां हैं, जिसको कि मुझे पार करना है। अगर अपने अंदर की कमी कमज़ोरी को हम ना पहचान पाएँ, क्योंकि हम युद्ध के मैदान पे ही ना उतरें, हम ज्ञान ही ना लें, ज्ञान मार्ग पे ना चलें, और हम डर के अगर थक करके अगर हम रुक जाएं तो हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। वही चीज़ें, कमज़ोरी, कमियाँ हमें बुरा बनाती रहेंगी, हमारे अंदर खामियाँ लाती रहेंगी और साथ ही साथ हमारे शरीर को भी वो बहुत ही कमज़ोर बनाती रहेंगी। जैसे अहंकार, क्रोध से हमारा शरीर बहुत कमज़ोर हो जाता है, हार्ट कमज़ोर हो जाता है, ब्रेन में प्रॉब्लम होती है, है ना, मांसपेशियों में दुखना होता है, हड्डियाँ दुखती हैं अहंकार के कारण। तो ये सारी चीज़ें हमें और कमज़ोर बनाती हैं, शारीरिक भी और मानसिक तरीके से भी। बाबा कहते हैं अगर हम इनको पार करते जाएंगे, इनको हम फेस करते जाएंगे, समझते जाएंगे, तो हम आगे बढ़ते जाएंगे, परिवर्तन करते करते अपने अंदर। लेकिन निवारण के बजाय कारण सोचते हो तो समय और शक्ति व्यर्थ जाती है। ज़्यादातर हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं क्यों हो गया मेरे साथ में, उसकी वजह से हुआ हुआ। अगर अंदर शक्ति नहीं होती सहन करने की, सामना करने की, तो हम औरों के ऊपर ब्लेम डालते हैं, है ना। और अगर इच्छाएं बहुत ज़्यादा होती हैं और उनकी पूर्ति नहीं होती, हम औरों के ऊपर ब्लेम डालते हैं कि उनके कारण, वो ऐसे नहीं करते तो ऐसा होता, वैसे नहीं करती तो ऐसे करता। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें हमने इसमें कुछ सीखा नहीं, हमने ब्लेम किया, हमने औरों के ऊपर अपनी कमज़ोरियों को, कमियों को हमने डाल दिया। तो बाबा कहते हैं तो आप कारण को मत सोचो, क्योंकि उसमें क्या होता है, हमारे अंदर बहुत ही सारा क्रोध या ईर्ष्या या द्वेष, घृणा पैदा होती है, उत्पन्न होती है, तो उसको ना सोचो। बाबा कहते हैं लेकिन निवारण के बजाय कारण सोचते हो तो समय और शक्ति व्यर्थ जाती। कितनी शक्ति आती है सोचते सोचते। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पाँच पाँच दस दस साल तक कोई निर्णय नहीं ले पाते, क्योंकि वो औरों के ऊपर ही सारा बोझ डालते हैं, उनके कारण ऐसा हो रहा है मेरे जीवन में, उन्होंने ही नहीं ऐसे किया था। तो वो कभी भी एक सच्चा कदम, सही दिशा में कदम नहीं ले पाते। तो बाबा कहते हैं कारण के बजाय निवारण सोचो और एक बाप के याद की लगन में मगन रहो। तो हमें शक्ति बाबा से मिलती है। हम अंदर की कमजोरियों से लड़ें, उसकी शक्ति मेडिटेशन से मिलती है, बाबा से मिलती है, सिर्फ ज्ञान से नहीं। ज्ञान समझ लिया हो गया, लेकिन अगर मेडिटेशन नहीं करी तो सिर्फ ज्ञान हो लेने से कुछ फ़ायदा नहीं होता है, वो ज्ञान ज्ञान ही रह जाएगा बस, हम ज्ञानी नहीं बन पाएंगे। तो बाबा कहते हैं मुझसे योग लगाओगे तो ज्ञान के साथ में शक्ति, मतलब ज्ञानी, मतलब कि ज्ञान के रास्ते पर चलने वाले, सिर्फ समझने वाले नहीं, सिर्फ याद है मुझे ज्ञान वो नहीं, समझ के उसको चलने वाले, उसका अनुभव करने वाले और औरों को भी कराने वाले। तो बाबा कहते हैं निवारण सोचो और एक बाप के याद की लगन में मगन रहो तो समर्थी स्वरूप बन निर्विघ्न हो जाएंगे। तभी हम समर्थी स्वरूप बन सकते हैं और निर्विघ्न हो सकते हैं, खुद भी और औरों को भी बना सकते हैं। तो इसी के साथ आपका ये वरदान आज खत्म। ओम शांति।